आप सभी को मेरा प्रणाम। Herbal remedies nature's treasure में आपका स्वागत है। मित्रों, आज बात करेंगे वीड एज मेडिसिन, खरपतवार औषधि। किस प्रकार से खरपतवार हमारे लिए औषधि का कार्य कर सकते हैं या फिर होते हैं और उनकी जानकारी हमें नहीं होती है, इसकी हम ज़रूर चर्चा करेंगे। मित्रों, मोथा, नागरमोथा, cyperus_scariosus, cyperaceae कुल का ये प्लांट है। ऐसा लिटरेचर में वर्णन है कि 90 से ज़्यादा कंट्रीज़ में, more than 90 countries, motha, this cypress is considered as a weed in more than 90 countries of the world. तो आज हमारा उद्देश्य है कि इसकी थेरापेटिक प्रॉपर्टीज़ हम जानें और उसके औषधीय गुणों को हम उपयोग में लाएं, क्योंकि ये वीड है और इसका थेरापेटिक पोटेंशियल बहुत है और हमें जानकारी ना होने के कारण हम उसको यूज़ नहीं कर पाते हैं दैनिक जीवन में औषधीय गुणों के लिए। मित्रों, पूरे वर्ल्ड में ये पाया जाता है और औषधीय गुण अगर हम इसके जान लें तो हम इसको खरपतवार ना समझेंगे, तो खरपतवार नहीं समझेंगे और इसके औषधीय गुणों से अपने जीवन में हम लोग अवश्य ही बदलाव ला सकते हैं। साथ ही इसकी हमें कंट्रोल्ड ग्रोथ अगर करेंगे तो ये ज़्यादा स्प्रेड भी नहीं होगा और जितना आपको आवश्यक है आप उतनी ही जगह में इसको लगा सकते हैं, क्योंकि ये लगातार बढ़ता हुआ जाता है। इसको आप कंट्रोल अगर करना चाहें तो क्या कर सकते हैं, इसके चारों तरफ आप तिल, तिल जो होता है, तिल की आप बाड़बंदी कर सकते हैं और तिल की बाड़बंदी करने से आप देखेंगे कि ये उसको क्रॉस नहीं कर पाता है। एलिलोकेमिकल इफ़ेक्ट होने के कारण तिल का एलिलोकेमिकल इफ़ेक्ट होता है और वो इसकी ग्रोथ को चेक करता रहता है और इसको ज़्यादा स्प्रेड नहीं होने देता है। तो कंट्रोल्ड ग्रोथ आप इसकी कर सकते हैं। आप इसको तिल के साथ लगा सकते हैं, सिसेमम इंडिकम। वंडरफुल ये प्लांट है, एलिलोकेमिकल इफेक्ट इसका है और इसकी कंट्रोल्ड ग्रोथ रखता है, ज़्यादा इसको एग्जॉर्बिटेंट स्प्राउट नहीं होने देता है। अब हम इसके गुणों की जानकारी लेंगे। मित्रों, ये इससे निकाला हुआ राइजोम है, क्योंकि ये cyperus_scariosus है, cyperaceae कुल का है, इसका राइजोम काफ़ी बड़ा हो जाता है और एक स्पीसीज़ और होती है, हालांकि इंडिया में इसकी 15 स्पीसीज़ पाई जाती हैं, जिसमें साइप्रस रोटंडस जिसको मोथा कहते हैं उसका क-, राइजोम छोटा होता है और ये cyperus_scariosus है, इसका राइजोम बड़ा होता है, इससे भी बड़ा साइज इसका हो जाता है। इससे हम essential oil एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं और उस essential oil की आप anti microbial, anti bacterial, antifungal activities के लिए उपयोग में लाते हैं। स्किन के ऊपर फंगल इन्फेक्शन हो, सोरियासिस की ग्रोथ हो, कैसी भी स्किन प्रॉब्लम हो, उनको दूर करने का कार्य करता है। इसका ऑयल आपको एक्सटर्नली अप्लाई करना है स्किन के ऊपर, फास्ट हीलिंग करता है और सभी प्रकार की समस्याओं को दूर करता है। मित्रों, इस राइजोम को मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, उड़ीसा में दूल्हा दुल्हन की कलाई पे बांधा जाता है। ये उनकी इम्यूनिटी को बढ़ाने का और मेल और फीमेल दोनों प्रकार की इनफर्टिलिटी को ठीक करने का कार्य करता है। ऐसी पौराणिक मान्यता है। हमारी ट्रेडिशनल जो विजडम है, उसके अंदर कितनी महान औषधियों की चर्चा की गई है, हम धीरे धीरे आने वाली वीडियोस के माध्यम से और जानेंगे। ये मानसिक तनाव से दूर रखता है, इम्यूनिटी को बढ़ाता है और दूल्हा दुल्हन के अच्छे जीवन के लिए विशेष आवश्यक होता है। दोनों ही प्रकार की हार्मोनल इनफर्टिलिटी को ठीक करने वाला ये प्लांट है। प्रसूति के बाद होने वाली इम्यूनिटी के कंप्रोमाइज़ होने के कारण बार बार जो बुखार होता है, उसको भी ये ठीक करने का कार्य करता है। मित्रों, टाइफाइड के फीवर में भी इम्यूनिटी काफ़ी कंप्रोमाइज़ हो जाती है, तो टाइफाइड के पेशेंट को इंटेस्टाइन के स्ट्रॉन्ग करने का और उसकी इम्यूनिटी को बढ़ाए रखने का कार्य करता है। मानसिक तनाव को दूर करते हुए ये शरीर के टॉक्सिन्स को बाहर निकालता है। आजकल हमारे युवा वर्ग के बच्चे जिम जाने का बड़ा क्रेज़ रहता है और आर्टिफिशियल Supplement का उपयोग करते हैं, जिसमें स्टेरॉइड्स भी डले होते हैं, तो उन स्टेरॉइड की साइड इफ़ेक्ट बहुत ज़्यादा होते हैं हमारे लिवर के ऊपर। तो आप इसको नेचुरल स्टेरॉइड के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। आपकी मसल्स की स्ट्रेंथ को बढ़ाने का कार्य करता है। ट्रेडिशनल लिटरेचर में तो इसको पहलवान के साथ संज्ञा दी गई है। जिस प्रकार से पहलवान मजबूत होता है, इसका सेवन करने वाला व्यक्ति भी पहलवान की तरह मजबूत हो जाता है, इम्यूनिटी भी बढ़ जाती है और उसकी मसल्स की स्ट्रेंथ भी बढ़ जाती है। ब्लड के प्यूरिफिकेशन में कार्य करता है, ब्लड के अंदर आयरन के कंटेंट को बढ़ाने का, कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन का अच्छा कार्य करता है, मिनरल्स की कमी को पूरा करता है। वास्ट थेराप्यूटिक एप्लीकेशन इस प्लांट के हैं। आप इसको जानिए, औषधीय गुणों के लिए उपयोग में लाइए। अपने घरों में आप इसको लगा सकते हैं, गमलों में आप इसको लगा सकते हैं। कल सुबह साढ़े छः बजे फिर मिलेंगे एक नए प्लांट के लिए, नए प्लांट की चर्चा करते हुए। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद, प्रणाम, नमस्कार। चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि आने वाली वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। प्रणाम, नमस्कार।